हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का एक नया चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 12 study of sound, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एंड ये चैप्टर जब आप पढ़ लोगे ना, टोटली कंप्लीट कर लोगे तो आपको इतना ज़्यादा अच्छा लगेगा और कंसेप्चुअल नॉलेज इतना आ जाएगा, इसके पहले आपने कभी नहीं सुना रहेगा दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट है एज पर आपके फ्यूचर के लिए, क्योंकि आप जब भी आप हायर स्टैंडर्ड में जाओगे, टेंथ में, इलेवंथ में, एंड आप जब भी इंजीनियरिंग करोगे आप लोग, तो ये चैप्टर जो है आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट लगने वाला है एंड इसका कंसेप्ट आगे आपको बहुत काम आने वाला है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 1, ठीक है। तो लेक्चर नंबर 1 जो है हमारा कुछ बेसिक टॉपिक जो है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो basically what do you mean by sound, sound क्या होता है? तो साउंड की अगर हम बात करें, साउंड एक ऐसा फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो कि हमें सेंसेशन क्रिएट करवाता है ताकि हम लोग जो है सुन सके। और किसके हेल्प से सुनते हैं हम लोग? With the help of our ears, हमारे कानों से हम लोग सुन सकते हैं। तो we know that कि हमारे पास जो नेचुरल बॉडी है उसमें एक ईयर होते हैं, वो ईयर के अंदर ईयर ड्रम्स होते हैं। ये चैप्टर में एक और चीज आपके ईयर के बारे में भी चर्चा किया हुआ है, जो कि जैसे जैसे हम लोग लेक्चर वाइज आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको पता चलते जाएगा, ठीक है। तो हमें एक चीज पता है कि साउंड is nothing but एक टाइप ऑफ एनर्जी है जो कि पूरे एटमॉस्फेयर में घूमती रहती है, वो कहीं ना कहीं वेव्स के फॉर्म में ट्रैवल करता है जो हमारे कानों तक पहुंचता है। और ये जो एनर्जी, जैसे मैंने बोला कि वेव्स के फॉर्म में ये ट्रैवल करता है, जिस तरह से समंदर के लहरें कैसे आती है, ठीक है ना, लहर के फॉर्म में, वैसे ही वेव्स जो होते हैं वो भी एक तरीके के जो आपके साउंड होते हैं वो वेव्स के फॉर्म में ट्रैवल करते हैं। और साउंड को ट्रैवल करने के लिए, यानी कि जो वेव है साउंड का, इसको आगे ट्रा-, ट्रैवल करने के लिए एक मीडियम की जरूरत पड़ती है। मीडियम क्या हो सकता है? मीडियम is everything, like आपका हवा भी हो सकता है मीडियम, सॉलिड भी हो सकता है, कोई चीज लिक्विड भी हो सकता है। तो कोई भी एक मीडियम का होना जरूरी है ताकि जो साउंड है वो प्रोपैगेट करके जा सके एंड साउंड वेव का प्रोपैगेशन हो सके। और ये जो साउंड वेव्स होता है दोस्तों, ये एक चेन, अ, राइज करता है आपका कॉम्प्रेशन का, साथ ही में रेयरफैक्शन का। तो कॉम्प्रेशन मतलब क्या होता है? It is a place of higher density, जहां पे आपका जो साउंड का डेंसिटी सबसे ज्यादा होगा, यानी कि जो इंटेंसिटी है वो ज्यादा होगा, तो उसको कॉम्प्रेशन बोलेंगे। और एक होता है रेयरफैक्शन, जहां पे साउंड का जो डेंसिटी या फिर इंटेंसिटी जो होता है वो काफी लोअर होता है वो पर्टिकुलर मीडियम में। तो एक तरीके से अल्टरनेट होता रहता है, यानी कि एक बार आपका कॉम्प्रेशन होगा, दूसरी बार आपका रेयरफैक्शन, फिर compression, rarefaction, compression, rarefaction, ये कंटिन्यूसली होता रहता है। जिस तरह से आपका जो वेव्स है साउंड के वो आगे बढ़ते रहते हैं, उस हिसाब से आपको सुनाई भी देता है। और ये जो पार्टिकल्स होते हैं ना ये मीडियम के, ये ऑक्सीलेट होते हैं अबाउट their central और मीन पोजीशन, ठीक है ना, जो सेंट्रल या फिर मीन पोजीशन जो होते हैं, डायरेक्शन पैरेलल की अगर हम लोग बात करें तो ये जो वेव्स होते हैं लॉन्जिट्यूडनल वेव्स बोलते हैं। यानी कि जब भी एक मीडियम में, कोई भी मीडियम में ऑक्सीलेट करते हैं, एक बार सेंटर पे, एक बार मीन पोजीशन में, और ये कंटिन्यूसली ट्रैवल करते रहते हैं पैरेलल, तो यहाँ पे उस चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, वो वेव्स को हम लोग बोलेंगे लॉन्जिट्यूडनल वेव्स। और दूसरी तौर पे बात करें, ये जो वेव्स क्रिएट किया जाता है एक स्टोन को ड्रॉप करके, जैसे कि आपको पता है कि जब भी आप एक पत्थर को एक सादा पानी होता है जमा हुआ रुका हुआ पानी के ऊपर जब भी आप एक पत्थर मारते हो तो किस तरह से गोल गोल ऐसा वेव्स निकलता है। अगर आपको ड्रॉ करने की बताओ कोशिश करूँ, ऐसा देखो कॉन्सेंट्रिक वेव्स निकलते हैं, तो वो जो टाइप के वेव्स होते हैं ना नॉर्मली उस वेव्स को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स वेव बोलते हैं। नॉर्मली जो पार्टिकल्स होते हैं ना पानी के, वो ऑक्सीलेट होने लगते हैं, अप डाउन होने लगता है। तो ये जब भी कोई भी वेव्स के अंदर ऑक्सीलेशन जब भी आ जाता है, यानी कि परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अगर बात करूं, जो भी साउंड वेव या फिर जो भी पर्टिकुलर तरीके का वेव है उसमें अगर ऑक्सीलेशन आ गया, अप एंड डाउन आ गया, तो वो जो वेव्स होता है उसको ट्रांसवर्स वेव्स बोलते हैं। करेक्ट है। ये तो अभी बेसिक चीज़ है, हम लोग चर्चा कर रहे हैं नॉर्मली साउंड से रिलेटेड। और यहाँ पे और दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे कि ये डायग्राम आपको दिया, it is very important diagram in field of sound, ठीक है। तो जैसा कि ये चीज़ नजर आ रहा है यहाँ पे आपको कि ये है आपका वेव्स, जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था। इस तरह से आपके जो वेव्स है वो ट्रैवल करते हैं, ठीक है ना। ये डायग्राम आप नजर आ रहा होगा आपको। This is the density और pressure, this is the loud speaker. यहाँ पे डेंसिटी किस प्रकार चेंज होता है, यहाँ पे compression C and rarefaction R. तो एक बार कॉम्प्रेशन आया, रेयरफैक्शन हुआ, फिर कॉम्प्रेशन आया, फिर रेयरफैक्शन हुआ, फिर कॉम्प्रेशन आया, फिर rarefaction, compression and rarefaction, इस तरह से ये चीज़ होता रहता है। तो जब भी साउंड वेव की अगर बात करें, ये ग्राफ पे हमें बनाया हुआ है, और कोई भी मूवमेंट पे अगर हम बात करें प्रोपगेशन के दौरान, हम लोग को ये पता चलता है कि एक अल्टरनेट बैंड है कॉम्प्रेशन और रेयरफैक्शन का, यानी कि एक बार कॉम्प्रेशन जब आएगा तो उसका अगला रेयरफैक्शन आएगा, कॉम्प्रेशन आएगा फिर रेयरफैक्शन आएगा, यानी कि एक बार आपका जो साउंड का डेंसिटी होता है वो हायर आएगा, फिर साउंड का डेंसिटी लो हो जाएगा, फिर हायर होगा, फिर लो हो जाएगा, और ये कंटिन्यूसली होता रहता है एंड आगे बढ़ता रहता है। इसीलिए हमें कोई भी साउंड जो है वो इजीली सुनाई दे पाता है, ठीक है। तो जो पहला फिगर है ये हमें बताता है कि जो डेंसिटी है साउंड का वो चेंज होता है, एंड जो सेकंड फिगर है वो हमें चेंज इन प्रेशर बताता है। तो ये चेंज इन डेंसिटी, जैसे कि आप देख सकते हो कॉम्प्रेशन है तो इसका डेंसिटी ज्यादा है, ठीक है ना, थोड़ा ज्यादा डार्क दिख रहा होगा आपको। ये जो रेयरफैक्शन है इसमें देखो थोड़ा डॉट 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 जो है वो कम हो गया, ठीक है ना, ये पोर्शन में, तो यहाँ पे मतलब डेंसिटी कम है, फिर यहाँ पे ज्यादा हो गया, फिर कम हो गया, फिर ज्यादा हो गया, फिर कम हो गया। यानी कि इससे एक चीज साबित हो गया दोस्तों कि जब भी आपका रेयरफैक्शन होता है तो डेंसिटी जो होता है साउंड वेव्स का वो मैक्सिमम होता है, और जब भी कॉम्प्रेशन होता है, रेयरफैक्शन होता है, तो यहाँ पे जो डेंसिटी होता है वो लोअर होता है। तो कॉम्प्रेशन ज्यादा डेंसिटी, रेयरफैक्शन कम डेंसिटी, ये आपको फिलहाल में आपको याद रखना है। और जो चेंज हो रहा है डेंसिटी में या फिर प्रेशर का, वो हमें ग्राफ के माध्यम से दिया हुआ है। यहाँ पे आपको डेंसिटी का पता चल गया, उसी तरह से प्रेशर का भी पता चल रहा है कि कॉम्प्रेशन में देखो थोड़ा आपको प्रेशर ज्यादा ब्लैक दिखाई दे रहा होगा, इसका मतलब कॉम्प्रेशन में प्रेशर भी ज्यादा होता है और रेयरफैक्शन में थोड़ा सा ढीला दिखाई दे रहा है, यानी कि कम होता है। तो कोई भी चीज अगर हम कंपेयर करेंगे in terms of compression and rarefaction, तो कॉम्प्रेशन में आपका डेंसिटी भी और साथ ही में आप लोग का प्रेशर भी जो साउंड वेव्स का होता है वो ज्यादा होता है। और अगर बात करें जो रेयरफैक्शन होता है उसमें डेंसिटी प्लस प्रेशर दोनों के दोनों ही क्या होते हैं, लोअर होते हैं, यानी कि बहुत ही कम होते हैं, ठीक है। ये चीज उम्मीद करता हूं आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों साउंड वेव्स के बारे में, इंपॉर्टेंट चीज है। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हुए हैं, जैसे कि अगर हम बात करें जो वेवलेंथ होता है, कोई भी साउंड वेव्स का ना वेवलेंथ होता है उसको हम लोग एक ग्रीक लेटर लैम्बडा इस तरह से बनाते हैं, उसको दिख रहा है ये, ये सिंबल इस तरह से उसको बनाते हैं, उल्टा वाई।
तो उसको लैम्डा बोलते हैं और इसका मतलब होता है दोस्तों वेवलेंथ। तो वेवलेंथ का मतलब होता है लैम्डा, और ये जो है इसका जो फ्रीक्वेंसी होता है उसको हम लोग न्यू सिंबल से जो है डिनोट करते हैं। न्यू मतलब इस तरह से आप बना दो थोड़ा, ठीक है ना, ये दिख रहा है आपको, ये सिंबल है न्यू और उसको बोलते हैं एन यू न्यू है, ठीक है। तो अगर भी कोई भी मुझे साउंड वेव्स का अगर मुझे क्या मापना है, वेवलेंथ मापना है, यानी कि वेवलेंथ का मतलब क्या होगा, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि अगर ये मेरा एक कॉम्प्रेशन है और ये मेरा एक कॉम्प्रेशन है, तो ये एक कॉम्प्रेशन के बीच का जो डिस्टेंस है ये होता है लैम्डा। तो या तो दोनों रेयरफैक्शन या तो दोनों कॉम्प्रेशन के बीच का जो डिस्टेंस होता है, यानी कि एक पर्टिकुलर वेव्स के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेवलेंथ बोलते हैं। इन शॉर्ट इसको डिनोट करते हैं लैम्डा से, और उसका जो भी फ्रीक्वेंसी होगा उसको इंडिकेट किया जाता है न्यू से। और इसका जो एम्पलीट्यूड होता है मैक्सिमम वैल्यू, जहां पे प्रेशर सबसे ज्यादा होगा, देख रहे हैं आपको हाइट ये वाला, यहाँ पे एक हाइट दिखाया हुआ है, ए लिखा हुआ है यहाँ पे, तो इसका जो मैक्सिमम हाइट होता है, यानी कि एक टाइम ऐसा होगा कि जो वेव्स का जो वॉल्यूम होगा सबसे हाइट तक पहुंचेगा, उससे ज्यादा मैक्सिमम नहीं पहुंचेगा। तो जो भी सबसे मैक्सिमम वैल्यू रहता है ना प्रेशर का और या फिर डेंसिटी का, तो उसको हम लोग बोलते हैं एम्पलीट्यूड या फिर ए से उसको डिनोट करते हैं। और जितना भी टाइम वो लगाने वाला है एक ऑक्सीलेशन करने में, यानी कि एक बार कॉम्प्रेशन रेयरफैक्शन होने में एक जो ऑक्सीलेशन होता है प्रेशर का या फिर डेंसिटी का कोई भी पॉइंट मीडियम के अंदर, तो वो जो टाइम लगा रहा है दोस्तों उसको हम लोग बोलते हैं टाइम पीरियड एंड उसको लिखते हैं हम लोग टी से। तो ये तीन चार चीज जो मैंने आपको बताई ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको डेफिनेशन भी पूछा जाएगा कि क्या होता है वेवलेंथ बताओ। तो wavelength is nothing nothing but the difference between two particular waves. एक वेव जैसे पूरा खत्म होता है कॉम्प्रेशन और रेयरफैक्शन का, तो यहाँ पे दो पर्टिकुलर कॉम्प्रेशन के बीच में आ गया जो डिस्टेंस है that is known as the wavelength and it is denoted by lambda. दूसरा चीज मैंने बोला फ्रीक्वेंसी, तीसरा चीज मैंने बोला जितना हाइट रहेगा मैक्सिमम प्रेशर का वो एम्पलीट्यूड, एंड चौथा टाइम पीरियड। ये आपको बहुत जरूरी है याद रखना दोस्तों। एंड जो वैल्यू होती है ना फ्रीक्वेंसी की अगर हम बात करें तो ये value of frequency determines the pitch, यानी कि कितना हाई साउंड आएगा कितना लो साउंड आएगा। होता है ना कभी कभी आपने देखा होगा कि जो आपका आवाज बहुत ज्यादा लाउड सुनाई देता है, हाई सुनाई देता है, तो उसको पिच बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी जितना ज्यादा रहेगा उतना हाई पिच रहेगा, जितना फ्रीक्वेंसी कम रहेगा उतना वो लो पिच रहता है जो भी साउंड का। एंड उसका जो वैल्यू होता है एम्पलीट्यूड का, वो उसका स्ट्रेंथ एंड लाउडनेस जो है वो बताता है। क्लियर है? जैसे कि ये एग्जांपल है कि how the frequency of note सारे गामा पधनी रिलेटेड टू ईच अदर। आपने ये चीज पहले भी सुना होगा, सारे गामा पधनी। तो आपने ये जो मैंने वर्ड अभी गा के सुनाया आपको, तो ये जो चीजें हैं इसमें हर एक जो है सा रे, हर एक का जो नोड है, जो फ्रीक्वेंसी का जो लिमिट है वो अलग अलग है। सा बोलने में कुछ अलग निकलता है, रे बोलने पे आपका साउंड कुछ अलग निकलता है, गा बोलने पे। तो हो सकता है जब भी आप अपने मुंह से आप जो ये वीडियो देख रहे हो दोस्तों, ट्राई करना ये सारे गामा जैसे मैंने बोल के दिखाया ना स्टाइल में, वैसा आप बोल के दिखाओ और नोटिस करो कि हर एक का साउंड किस तरह से निकल रहा है, किसी का कम निकल रहा है, किसी का ज्यादा निकल रहा है। ये ऑटोमेटिकली होता है, एडजस्ट करता है जो भी पर्टिकुलर साउंड जिस चीज का होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और क्या एक और सवाल पूछा यहाँ पे कि क्या डिफरेंस है, मेन डिफरेंस क्या है frequency of voice of a man and a women. आपने देखा होगा जिस तरह से मैं आपको बोल रहा हूं I am a man, तो मैं आपको आवाज जो बता रहा हूं दोस्तों आपको थोड़ा भारी भरकम आवाज आ रही होगी, लेकिन वही कोई लड़की अगर आपको आवाज देगी तो बहुत ही पतली आवाज निकलेगी। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों, ये नोटिस करना। उम्मीद करता हूं कि जो भी बेसिक्स था कि क्या होता है साउंड, किस तरह से साउंड निकलता है, उसमें compression, rarefaction and amplitude and frequency and साथ ही में वेवलेंथ एंड टाइम पीरियड, ये सभी चीज़ क्या होता है, पिच क्या होता है, ये जो बेसिक चीज़ें होती है साउंड की, ये उम्मीद करता हूँ आप लोग को क्लियर हो गया होगा। एक छोटा सा टॉपिक और है, इसको भी ले लेते हैं, फिर आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे। तो जो टॉपिक है दोस्तों उसका नाम है वेलोसिटी ऑफ साउंड। तो velocity of sound is also one of the most important part in this particular topic. जैसे कि आपको पता है दोस्तों, हमने नाइन्थ में, आप लोग नाइन्थ में ही ऑब्वियसली फर्स्ट चैप्टर पढ़ा था, उसमें हमने देखा था कि किस तरह वेलोसिटी या फिर जो स्पीड होती है वो उसमें है। तो it is very clear that कि जो वेलोसिटी होता है, स्पीड होता है, वो हर एक चीज़ में आता है। तो यहाँ पे जो साउंड होगा, जो आवाज़ होता है, उसका भी एक स्पीड होता होगा, उसका भी एक वेलोसिटी होता होगा। तो जिस तरह हमने वहाँ पे वेलोसिटी देखा था, that is velocity is equal to displacement upon time, वहाँ पे हमने एक चीज़ देखा था। तो सेम यहाँ पे भी साउंड कितना तेजी से ट्रैवल करता है या फिर कितना स्लो ट्रैवल करता है वो भी डिटरमाइन करना पड़ेगा। यानी कि साउंड का भी एक स्पीड होता है। आपने देखा होगा कुछ साउंड जो है बहुत तेजी से सुनाई देते हैं और कुछ साउंड ऐसे हैं जो बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता सुनाई देते हैं, स्लो सुनाई देते हैं। तो ये दोनों में यहाँ पे क्या है, एक डिफरेंस है। तो वही चीज हमें समझना है दोस्तों कि यहाँ पे साउंड का भी एक वेलोसिटी होता है, करेक्ट है। तो नॉर्मली आपने देखा होगा एक चीज कि कभी भी ऐसा होता है कि जो साउंड है वो अलग-अलग मीडियम में अलग-अलग तरीके से ट्रैवल करता है, लेकिन वो ट्रैवल कैसे करता है, एक फॉर्मूला होता है। We know that velocity is nothing but distance upon time, ये हमें पता है, ठीक है ना। तो distance covered by a point on the wave, for example point of higher density या फिर lower density in unit time, मतलब कितना डिस्टेंस कितना उसने यूनिट टाइम में कवर किया वही रहेगा हमारा वेलोसिटी। तो वेलोसिटी का डेफिनेशन तो चेंज नहीं होने वाला, यहाँ पे भी सेम ही होने वाला है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। लेकिन यहाँ पे डिस्टेंस क्या होगा, वेलोसिटी में यानी कि साउंड वेव्स में जो वेलोसिटी अगर मुझे निकालना है तो डिस्टेंस अपॉन टाइम फॉर्मूला तो है, लेकिन साउंड के केस में जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, वेवलेंथ होता है। दो पर्टिकुलर वेव्स के बीच का डिस्टेंस, यानी कि दो रेयरफैक्शन या फिर दो कॉम्प्रेशन के बीच का डिस्टेंस। डिस्टेंस हमारे लिए क्या है, वेवलेंथ है, और हमारे लिए टाइम क्या है, टाइम पीरियड है। वेवलेंथ को हम लोग लिखते हैं लैम्डा से और टाइम पीरियड को टी से, तो v is equal to lambda by T is our formula, ठीक है ना। तो v is equal to lambda by T ये हमारा क्या बन जाएगा, फॉर्मूला बन जाएगा। तो अगर आपको कोई पूछता है कि how can we calculate the velocity of a sound, तो आप क्या बोलोगे, चुपचाप वेवलेंथ को उसके टाइम पीरियड से डिवाइड कर दो, आपको मिल जाएगा velocity of sound wave. And this is the formula for calculating the velocity of sound. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि जब भी आपको कोई क्वेश्चन करेगा कि वेलोसिटी ऑफ साउंड वेव्स किस तरह हम निकाल सकते हैं, तो ये आप लोग कैलकुलेट कर पाओगे। एंड एक और चीज होता है कि वन अपॉन जो टाइम होता है ना, वन अपॉन टी, ये v is equal to lambda by T को मैं कैसा लिख सकता हूँ, लैम्डा जो है multiply by one upon T लिख सकता हूँ, ठीक है ना, क्योंकि lambda multiply by one lambda हो जाएगा और अपॉन टी तो है ही। तो ये जो वन अपॉन टी है इसको मैं अलग से लिख सकता हूँ, क्योंकि वन अपॉन टी का मतलब होता है न्यू, और न्यू क्या होता है आपका frequency, that is reciprocal of the time. Time जो होता है उसका रेसिप्रोकल यानी कि उल्टा वन अपॉन टी जो होता है वो फ्रीक्वेंसी होता है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं कि ये वन अपॉन टी के जगह पे न्यू लिख सकते हैं, यानी कि फ्रीक्वेंसी लिख सकते हैं। तो लैम्डा तो पहले से ही था और न्यू साथ में मल्टीप्लाई होगा, तो v is equal to nu lambda हो गया, यानी कि आपका वेलोसिटी ऑफ साउंड जो होता है वेवलेंथ मल्टीप्लाई बाय फ्रीक्वेंसी होता है। तो हमें एक यहाँ पे एक और फॉर्मूला मिल गया। एक तो वेलोसिटी ऑफ साउंड डायरेक्ट निकालने का फॉर्मूला ये है कि आप चुपचाप वेवलेंथ को टाइम पीरियड से डिवाइड करो, आपको वेलोसिटी ऑफ साउंड मिल जाएगा। एक और तरीका ये है कि अगर फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है तो वेलोसिटी ऑफ साउंड निकालने के लिए आपको वेवलेंथ को फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर देना होगा, आपका जो वेलोसिटी ऑफ साउंड है उसका आंसर निकल जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूँ कि ये पर्टिकुलर चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो आज का लेक्चर हम लोग यहीं पर स्टॉप करते हैं दोस्तों, क्योंकि आने वाला जो टॉपिक है वो है सेम वेलोसिटी ऑफ साउंड, लेकिन अलग अलग मीडियम में किस तरह होता है एंड क्या क्या कंसेप्चुअल चीजें हैं वो सब पढ़ेंगे दोस्तों। लेकिन आज हमारा सिर्फ बेसिक इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, ये चैप्टर शुरुआत करने का फर्स्ट लेक्चर था।
बहुत सारी चीज़ें, बेसिक चीज़ आपको बताई, conceptual knowledge, definition, point of view, हर एक चीज़ बताया, and how to calculate the velocity of sound ये भी बता दिया। इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स भी है, उसको भी आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन आज दोस्तों मेरा लेक्चर जो है यहीं पे हम स्टॉप करते हैं दोस्तों। तो कैसा लगा है हमारा आज का lecture video दोस्तों, प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना है। एक नया चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत किया हमने दोस्तों, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, अच्छा लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर करो एंड बता दो कि कितना इंपॉर्टेंट एक चैप्टर जो है Study of sound ये सर ने स्टार्ट किया है, फटाफट से आके आप सभी लोग अटेंड कीजिए। तो सभी को शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.